ननकाना साही में हुए पत्थराब को लेकर अब सोलन का हिंदू जागरन मंच भी सुर्ख हो चला है जिसको लेकर यूबा परदेशा द्यक्ष नबनीत गोदियाल को ग्यापन सौपा गया है और पत्थराब करने वाले उप दरभियों के खिलाब कारेवाई करने की मांग की है ननकाना साही में हुए पत्थराब को लेकर अब सोलन का हिंदू जागरन मंच भी सुर्ख हो चला है जिसको लेकर यूबा परदेशा द्यक्ष नबनीत गोदियाल की अध्यक्षा में हिमाचल के राजेपाल को ग्यापन सौपा गया है और पत्थराब करने वाले उप दरभ ननकाना साही पर हुए पत्थराब को लेकर सारव विश्व और ये खबर बेहत शर्मनाक है उन्होंने कहा कि जो भी पत्राप करने बाले मास्टर माइंड है उन्होंने कहा कि ऐसी घटना दुबारा ना हो इसके लिए भी पाकिस्तान सरकार को एतियातन कदम उठाने चाहिए किया शिमला से इसकी शुरुवात हमने महा महीम राजयपाल जी को ग्यापन दे करके की साथ में उन्हीं के माध्यम से महा महीम राश्टर पती जी को भी ग्यापन हमने सौपा साथ ही उसके बाद नदावन में उसी करम में बिलासपुर में और उसी करम में दो दिन पहले परव महिम राजेपाल जी को ग्यापन भी सौपा गया इसी करम में आज सोलन के अंदर भी हम लोग डीशी सहाब के माध्यम से ग्यापन सौपने वाले हैं ननकाना साहिब जो है वो हम सभी के लिए बहुत ही पवित्रस्थान है भारत में रहने वाले किसी भी हिंदू से किसी भी सापक हैं और एक सही मार्ग पूरी मनुष्य जादी को दिखाने का काम किया है बलकि हमारा तो यह मानना है कि श्री ननकाना साहिब जी सभी के लिए उतना ही पवित्र है जितने पवित्र हमारे लिए जितनी आस्था हमारी श्री राम जन्व भूमी में है उतनी ही आस्था ह हमारे श्रीन हनकाना साहिब में भी है